नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टमेंट में। दोस्तों, आईटीसी जिस शेयर को सब लोग कहते थे कि इसने हमें कंगाल बना दिया है, ये हमारे सारे के सारे पैसे डुबो दिए हैं इस शेयर ने, अब हम इस शेयर में क्या करें, वही शेयर जो है चांदी कर रहा है शेयर होल्डर की, नए टारगेट पे टारगेट इसको मिलते चले जा रहे हैं। अब सारे ब्रोकरेज इस तरह से इसमें मैक्सिमम ब्रोकरेज कह रहे हैं कि चार सौ रुपये तक का जो है ये अब प्राइस टच कर सकता है एक साल के अंतर्गत, और आने वाले समय में ये बहुत हाई तक जा सकता है। इसका रेवेन्यू बहुत ही ज़बरदस्त ग्रोथ दिखाई दी है, वो आप लोगों को बताऊंगा। इसका जो पैट है उसमें भी ग्रोथ दिखाई दी, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। उससे पहले दो छोटे-छोटे शेयर आप लोगों को बताने वाला हूं जो कि मल्टी बैगर है, रिटर्न्स कंपनियों ने अच्छे दिए हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो जो पहली कंपनी है वो कंपनी जो है बैटरीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करती है, लेड के जो है प्रोडक्ट बनाती है। लेड अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में कौन सी इंडस्ट्री में होता है, आप लोगों को बता दूं, बैटरी की मैन्युफैक्चरिंग में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में आता है लेड। इंडिया के अंदर एक बहुत ही छोटी कंपनी है, मुझे लगता है कि खुद आप लोग भी उसका नाम नहीं जानते होंगे कि ये जो कंपनी है इतने बड़े पैमाने पे जो है लेड की बैटरीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करती है। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊँ कि पूरे के पूरे जो ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री है, ये मान लीजिए पूरी इंडस्ट्री में अगर डोमिनेट आज की डेट में कोई बैटरी करती है तो वो है लीड एसिड बैटरी। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ा ये मार्केट है, लेकिन आगे आगे आने वाले समय में थोड़ा सा यहाँ पे जो लिथियम आयन बैटरीज़ बन रही हैं उनसे जो है ये मार्केट जो है डिसरप्ट हो सकता है। ये कॉशन भी आप लोगों को हम दे रहे हैं। अगर लीड एसिड बैटरी का मार्केट साइज़ देखा जाए 2020 तक तो 4.86 बिलियन डॉलर का था ये 2020 तक, और 2027 तक एक्सपेक्टेड है कि 8.57 बिलियन जो है डॉलर का ये हो जाएगा। लगभग हर साल साढ़े नौ प्रतिशत की ग्रोथ यहाँ पे हो सकती है 2022 से लेके 2027 तक। तो जो कंपनियां लीड एसिड बैटरी मैन्युफैक्चर कर रही हैं और इस तरह से जो प्रोडक्शन कर रही हैं उनको बेनिफिट होने के पूरे के पूरे चांसेस हैं। एक कंपनी जिसका कि नाम ग्रेविटा इंडिया है, केवल इंडिया के अंदर ही नहीं पूरे वर्ल्ड में काम कर रही है, पूरे अफ्रीकन कंटिनेंट में बहुत ज़्यादा ये काम कर रही है। और अभी हाल ही में एक अफ्रीकन कंटिनेंट से इसने बहुत बड़ी घोषणा भी की है, वो भी हम आप लोगों को बताएंगे। तो जो ये कंपनी है दोस्तों, कंपनी मेनली जो है लीड एंड लीड के प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, उनका प्रोडक्शन करती है। जो है ग्रेविटा इंडिया लिमिटेड अगर देखें तो इंडिया के अंदर ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसकी? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है लेड की। जी हाँ दोस्तों, और ये जो कंपनी है दोस्तों लेड की रिसाइकलिंग कर रही है, साथ ही साथ एल्यूमिनियम की रिसाइकलिंग कर रही है, प्लास्टिक की रिसाइकलिंग कर रही है और टन की प्रोजेक्ट यहाँ पे देती है। तो ये जो कंपनी की जो है एक्सपर्टीज़ है यूज्ड बैटरी से रिसाइकल करना लेड को, केबल और स्क्रैप और अदर लेड स्क्रैप से उसको निकालना, एल्युमिनियम स्क्रैप से जो है रिसाइकल करना, प्लास्टिक स्क्रैप को रिसाइकल करना। और फिर ये कहाँ भेज देते हैं इस लेड को? मैक्सिमम जो बैटरियाँ बनाती हैं उन बैटरी मैन्युफैक्चरिंग करने वालों के पास बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जैसे कि अमरा राजा बैटरी है, एक्साइड इंडस्ट्रीज़ हैं उनके पास। तो ये छोटी सी कंपनी ग्रेविटा इंडिया के जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है दो हज़ार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का, R O C R O E इसके बहुत ही हाई है, Dividend yield zero point eight zero percentage की है, प्रमोटर की होल्डिंग 73 परसेंटेज की, प्रॉफिट ग्रोथ 128 प्रतिशत, रिजर्व तीन सौ तिहत्तर करोड़ करोड़ के और डेट तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का। फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे तो जो है कंपनी का रेवेन्यू बहुत ही ज़बरदस्त रहा, लगभग 2000 करोड़ रुपए से ऊपर का, और 140 करोड़ रुपए के करीब जो है यहाँ पे प्रॉफिट भी रहा। Over the long run company अच्छा काम कर रही है। यहाँ पे प्रमोटर के पास मैक्सिमम शेयर है 73 परसेंटेज, zero point seven nine है जो FII के पास, zero point one nine D I I और पब्लिक के पास 24 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। ग्रेविटा इंडिया अगर आप देखेंगे पिछले पाँच सालों के दौरान कंपनी ने 131 प्रतिशत के रिटर्न्स दिए, लेकिन कोरोना काल से लेके ऑल टाइम हाई तक 909 प्रतिशत यानी कि नाइन एक्स के रिटर्न ये कंपनी दे चुकी है। और इसीलिए हम कह रहे थे कि ये ऐसे शेयर हैं जो कि आप लोगों को मल्टी बैगर रिटर्न्स बना के दे सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिटर्न्स बना के दे सकते हैं। Over the long run company ने 726 प्रतिशत के रिटर्न्स बना के दिए हैं। ये कंपनी जो है दोस्तों अभी इसने हाल ही में एक अफ्रीकन नेशन में रिसाइकिल्ड जो है प्रोपेलिन का जो है रिसाइकिल करने के लिए कहा है। अब ये जो है प्रोपेलिन जो होता है, जिसको कि पीपी के नाम से जाना जाता है, ये कहाँ पे काम में आता है? ये दोस्तों ऑटोमोबाइल प्लास्टिक जैसे कि प्लास्टिक के पार्ट्स हैं, टेक्सटाइल हैं, पैकेजिंग कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं, उनकी मैन्युफैक्चरिंग में ये प्रोडक्ट आता है। तो आप लोग खुद सोच लीजिए कि ग्रेविटा इंडिया जैसी छोटी कंपनी कितने देश विदेशों में भी काम करे और कितने ज़बरदस्त फ्यूचर में ये रिटर्न्स दे सकती है। क्या दोस्तों आप लोगों ने सोचा है जिस साबुन से आप लोग नहाते हैं वो कैसे बनते होंगे और कौन से प्रोडक्ट उसमें इस्तेमाल में आते होंगे, या जिस शैम्पू से आप लोग नहाते हैं उस शैम्पू के अंदर कौन से प्रोडक्ट मिक्स किए जाते होंगे तब जाके वो शैम्पू आप लोगों को बन के मिलता होगा। तो आप लोगों को दोस्तों मैं एक ऐसी कंपनी बताने वाला हूँ जो इस तरह का प्रोडक्ट बनाती है, जो कि शैम्पू हों या सोप्स हों, इस तरह के प्रोडक्ट को बनाने में काम में आते हैं।
कंपनी का नाम है दोस्तों रितेश इंटरनेशनल लिमिटेड। अब जो ये रितेश इंटरनेशनल लिमिटेड है, एक प्रोडक्ट की सेलिंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है, स्टीयरिक एसिड। जी हाँ दोस्तों, ये स्टीयरिक एसिड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है सोप की मैन्युफैक्चरिंग में, पर्सनल केयर के जो प्रोडक्ट हैं उनके मैन्युफैक्चरिंग में, जैसे शैम्पू है, सोप है, एक्सेट्रा। ये जो कंपनी है ग्लिसरीन की मैन्युफैक्चरिंग और रेडीमेड गारमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग करके उनकी सेल करना इस कंपनी का काम है। तो कंपनी के जो दो मेन डिवीज़न है, एक तो स्टीरिक एसिड का और दूसरा non edible oil division and जो निटवेयर होते हैं उनकी डिवीज़न है। तो कंपनी का जो है बिजनेस अच्छा खासा है। अगर इसके प्रोडक्ट प्रोफाइल आप लोग देखेंगे तो एक तो स्टीरिक एसिड है और दूसरा ग्लिसरीन के प्रोडक्ट हैं। इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 75 करोड़ रुपीस का है। आर ओ सी देखा जाए तो 23 परसेंटेज का। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 75 करोड़ रुपीस का है। R O C 23 percentage, return on equity 22 percentage का है। दस रुपये की फेस वैल्यू है। डेट सात करोड़ रुपए के आसपास और रिजर्व्स जो हैं साढ़े नौ करोड़ रुपए के आसपास हैं। प्रॉफिट ग्रोथ 66 परसेंटेज का और सेल्स ग्रोथ 88 परसेंटेज के हैं। कंपनी के आंकड़े बहुत ही ज़बरदस्त हैं। पिछले 10 सालों का compounded sales growth 21 percentage, compounded profit growth 16 percentage का है। आंकड़े कंपनी के इतने स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ जो कि बहुत ही खास हुई थी 2021 के स्टार्टिंग में, प्रमोटर ने खुद अपनी ही कंपनी के अंदर बहुत ज़बरदस्त तरीके से माल जो है उठाया था, लेकिन FII और DII की इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नहीं है। पिछले पाँच सालों के दौरान रितेश इंटरनेशनल ने 2124% के रिटर्न्स दिए, यानी कि 21x कर दिया है अपने शेयर होल्डर के पैसों को। ये कोई छोटा मोटा जो है रिटर्न नहीं होता है, 21 गुना करना अपने शेयर होल्डर के पैसों को बहुत बड़ी एक बात है। तो एक मल्टी बैगर शेयर जो कि लंबे समय अपने शेयर होल्डर को बहुत ज़्यादा पैसा बना के दे सकता है और पिछले एक साल के दौरान 204% के रिटर्न इस छोटी सी कंपनी ने बनाए हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड अगर इस कंपनी का देखा जाए रितेश इंटरनेशनल का, तो 140 करोड़ रुपए के रेवेन्यू जनरेट किए कंपनी ने 2022 में और लगभग साढ़े तीन करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट भी जनरेट किया। आईटीसी के बारे में बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग इस कंपनी को देखेंगे एफएमसीजी सेक्टर में एक जानी मानी कंपनी है। सिगरेट की जो है ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, प्रोडक्शन करती है। सिगरेट पीना मैं क्लियरली कहता हूँ स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल भी जो है ये अच्छा नहीं है, बहुत ज़्यादा हानिकारक है। तो सिगरेट का यहाँ पे हम लोग जो है बिल्कुल भी जो है इनकरेजमेंट नहीं करते हैं, हम लोग केवल एक कंपनी को यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो आईटीसी कंपनी जो है मेनली इसका जो बिजनेस है सिगरेट का ही है। एक हज़ार नौ सौ तिरपन प्रतिशत के लॉन्ग टर्म में इसने रिटर्न्स भी दिए हैं और अब जो है इस कंपनी को एक ऐसा दिखाई दे रहा है कि चार सौ रुपये का टारगेट जो है इजीली टच हो जाएगा। लेकिन एक समय ऐसा था जब सारे के सारे लोग कह रहे थे कि आईटीसी ने हमें डुबो दिया है, लेकिन अब फिर से इस कंपनी ने चार चांद लगा दिए हैं अपने शेयर होल्डर के जो है पोर्टफोलियो में। तो अब इस कंपनी के रिजल्ट्स आप लोगों को दिखाना चाहेंगे।
आईटीसी के रिजल्ट्स दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोगों को बता दूं, जो भी वैल्यू है सारी की सारी वैल्यू यहाँ पे करोड़ रुपए में है। सबसे पहले जो कॉलम हम लोग स्टडी करने वाले हैं वो ये कॉलम है 30 सितंबर 2021 का, और ये जो कॉलम है 30 सितंबर 2022 का कॉलम है। तो टोटल इनकम अगर आप लोग देखेंगे 14,230 करोड़ रुपए की थी पिछले साल, और इस क्वार्टर में 17,666 करोड़ रुपए की ये हो चुकी है। तो कंपनी का जो टोटल इनकम है उसमें बहुत ही ज़बरदस्त ग्रोथ देखने के लिए मिला है आईटीसी के अंदर। साथ ही साथ कंपनी के जो एक्सपेंसेस है वहाँ पे भी ग्रोथ देखने के लिए मिली है। लगभग साढ़े नौ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास था पिछले साल, लेकिन इस साल ये लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए के आसपास हो चुका है। लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कंपनी के अंदर प्रॉफिट की, कि कंपनी का जो है प्रॉफिट कितना हुआ है, तो प्रॉफिट कंपनी को अच्छा खासा हुआ है और इसीलिए जो है कंपनी का जो शेयर है उसके अंदर भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने के लिए मिली है। तीन हज़ार छः सौ सत्तानवे करोड़ रुपए पिछले साल प्रॉफिट हुआ था सेम क्वार्टर में, और इस साल जो ये इम्प्रूव हुआ है चार हज़ार चार सौ छियासठ करोड़ रुपए का। अगर आप लोग यहाँ पे अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे जो कि पिछले साल तीन रुपए का था इस क्वार्टर में, और इस साल थ्री पॉइंट सिक्स वन रुपीज़ का ये हो गया है। और इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि आईटीसी जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक बन के जो है उभर रहा है और लंबे टाइम में अच्छे खासे रिटर्न्स ये कंपनी बना सकती है। टारगेट इसके जो है आसमान के पार जा सकते हैं। इन्हीं तीन शेयर के बारे में इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दोस्तों देनी थी। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में अपस्टॉक, Zerodha, Angel One, इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के तीनों इंडिया के जो है टॉप ब्रोकर हैं। अगर आप लोग अपना डीमैट अकाउंट स्विच करना चाहते हैं, बिगिनर है share market में, तो इन तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और एंजॉय कीजिए अपस्टॉक, Zerodha, Angel One की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।